तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर एक नई भर्ती आ चुकी है। मैंने अभी बताया था कि नई भर्ती आने वाली है और दोस्तों भर्ती आने का सिलसिला लगातार जारी है। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कौन सी भर्ती आई है, कितनी पोस्ट है, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या क्वालिफिकेशन है, कितनी सैलरी है, सब कुछ मैं इसमें स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. दोस्तों आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो यार सब्सक्राइब कर लेना, आपके लिए ही मेहनत करता हूँ, आपके लिए ही वीडियो बनाता हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि UPPCL, UPPCL Uttar Pradesh power corporation limited ये विभाग है। इसमें दोस्तों ये देखिए एक वैकेंसी आई हुई है जिसका नाम है दोस्तों सहायक लेखाकार, असिस्टेंट अकाउंटेंट का यह पोस्ट है ये। और इसमें क्या क्वालिफिकेशन है, मैं दोस्तों यहाँ पे देखो, जब भर्ती की बात है दोस्तों, टोटल यहाँ पे यूआर की जनरल की 109 है और आर्थिक रूप से कमज़ोर यानी ईडब्ल्यूएस के लिए 24 है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 56 है यानी 56 है। दोस्तों यहाँ पर अनुसूचित जाति श्रेणी के लिए एससी के लिए 48 है और जनजाति के लिए दोस्तों यहाँ पर सिर्फ 3 पोस्ट है। तो दोस्तों आप पूरा कैलकुलेट कर सकते हैं कि टोटल कितनी पोस्ट हुई। और इसके बाद जो ज़रूरी ज़रूरी बात है मैं आपको यहाँ पे इस वीडियो में बता देता हूँ, फिर आपको वहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट इसकी जो बताऊँगा, आप वहाँ से लॉगिन करके आप आराम से इस फॉर्म को भर सकते हैं। दोस्तों ये फॉर्म अभी शुरू हुआ नहीं है, ये भर्ती आ गई है नोटिफिकेशन पहले। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप देखो ये वैकेंसी है। इसके बाद जो है दोस्तों आपको इसमें जो एज है ना, एज देखो एज के लिए जो है दोस्तों आपको यहाँ पे 1/7/2021 को 21 वर्ष मिनिमम आपके पास जो है 21 वर्ष होना ज़रूरी है और मैक्सिमम 40 वर्ष। चलिए मैं यहाँ पे कलर चेंज कर लेता हूँ रेड कलर का। चलिए तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मिनिमम जो है आपको 21 साल और मैक्सिमम 40 साल जो है चालीस चालीस वर्ष आपको चाहिए। इसका दोस्तों अधिकतम आयु में सीमा में छूट भी आपको मिल जाएगा यहाँ पर 5 वर्ष का कैटेगरी वाइज, और रिजर्वेशन के जो है पूरा नियम भी यहाँ पे सब कुछ लगेगा। किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या डीम्ड विश्वविद्यालय केंद्र अथवा राज्य सरकार के एक्ट द्वारा स्थापित में वाणिज्य में स्नातक डिग्री। तो दोस्तों आपको ग्रेजुएशन चाहिए, वाणिज्य में स्नातक डिग्री चाहिए। इसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे आपको, आ, आप दोस्तों यहाँ पर चयन प्रक्रिया जो है आप देख सकते हैं, चयन प्रक्रिया जो है यहाँ पे है कि सीबीटी में अस्थायी रूप से मतलब कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा होगी आपकी। अभ्यर्थियों के मात्र लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने से अर्हता या चयन का अधिकार प्राप्त नहीं हो जाएगा। चयन परीक्षा चयन लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा, ठीक है। चयन प्रक्रिया लिखित परीक्षा क्या होता है दोस्तों, सहायक लेखाकार के पद पर विद्युत सेवा आयोग के माध्यम से सीधी भर्ती हेतु वस्तुनिष्ठ प्रकार की लिखित परीक्षा मतलब ऑब्जेक्शन ऑप्शनल परीक्षा होंगी। इसमें दो प्रश्न पत्र होंगे। सीबीटी का प्रथम प्रश्न प्रथम पत्र दो भागों का होगा। प्रथम पत्र में 50 प्रश्न, द्वितीय भाग में 150 प्रश्न होंगे, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा कि इसमें टोटल दो प्रश्न दो दो तरह के जो है पेपर, मतलब एक ही पेपर में दो भाग पार्ट होंगे। एक में जो है 50 क्वेश्चन होंगे, दूसरे में जो है 150, सॉरी ऊपर है, ठीक है। अब नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर क्या मांगा है, दोस्तों यहाँ पे आप प्रथम भाग की परीक्षा में सीबीटी में डोएक से ओ स्तर का कंप्यूटर ज्ञान संबंधित एक प्रश्न पत्र होगा जिसमें 50 प्रश्न होंगे। तो आपको डोएक के थ्रू दोस्तों यहाँ पे ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना जरूरी है। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, अर्थात यह परीक्षा 50 अंकों की होगी। प्रत्येक प्रश्न प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक बट्टे चार की कटौती की जाएगी। कंप्यूटर ज्ञान की प्रथम भाग की परीक्षा में कम से कम 50% अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। दोस्तों द्वितीय भाग जो है उसका सिलेबस भी यहाँ पे दिया हुआ है, जो सेकंड स्टेज है उस पर दोस्तों आपको द्वितीय भाग की परीक्षा में जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी, ठीक है, आप लोग ध्यान से देखना। जनरल हिंदी, चलिए मैं आपको इस तरह से स्क्रीन कर लेता हूँ ताकि जो है आपको समझने में थोड़ी सी परेशानी ना हो, क्योंकि सब कुछ दिखेगा आपको ढंग से क्लियर से, जूम करके मैं दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर सिलेबस जो आपका है, सॉरी, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सिलेबस के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी, आपको यहाँ पर जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी आपको जो है ये इसमें सिलेबस में मान्य वैलिड है। इसके बाद अर्थमेटिक है, ठीक है, मतलब अकाउंटिंग है, ऑडिटिंग एंड इनकम टैक्स है, से संबंधित आपको जानकारी होनी चाहिए। The syllabus of accountant accountancy auditing and income tax is detailed below. तो आप देख सकते हैं नीचे अकाउंटेंट के लिए नीचे दिया गया है, सब कुछ देख सकते हैं आप syllabus. Trading and profit loss, ठीक है, प्रॉफिट लॉस से संबंधित आपके प्रश्न होंगे। बैलेंस शीट होगा, बिल ऑफ द एक्सचेंज होगा, सेल्फ बैलेंसिंग लीडर होगा और and sectional balancing, capital and revenue receipt payment income tax expenditure accounts, depreciation reserve and reserve and provisions, branch of the department accountants, double account system, bank reconciliation statement, rectification rectification of error, balance sheet format and classification. इस तरह से सिलेबस दोस्तों आपके। और नीचे आएंगे तो यहाँ पे ऑडिटिंग एंड इनकम टैक्स में object of audit, bouncing bouncing and verification, rights duties and liabilities of the auditors, income tax previous pertaining to income income from salary and previous related chapter six of income tax act 1961। तो दोस्तों इस तरह से आपके सिलेबस ये होने वाला है, आपको पढ़ लेना। इसके बाद प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, अर्थात यह परीक्षा अधिकतम डेढ़ सौ अंकों को होगी। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक बट्टे चार अंक की कटौती की जाएगी। कंप्यूटर ज्ञान के लिए प्रथम भाग में प्रश्न पत्र में अर्जित अंक श्रेष्ठता निर्धारण हेतु जोड़े नहीं जाएंगे। सिर्फ दोस्तों आपको सिर्फ क्वालिफाइंग एग्जाम है। परीक्षा का स्थान दोस्तों आप देख सकते हैं कि लखनऊ, मेरठ, आगरा, वाराणसी शहरों में होगी। अभ्यर्थियों की संख्या के आधार पर अथवा विशेष परिस्थितियों में परीक्षा के स्थानों को बदला अथवा घटाया जा सकता है।
ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पर है। बाकी दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस तरह कुछ नहीं है यहाँ पे इम्पोर्टेंट। आवेदन शुल्क के बाद दोस्तों यह बिल्कुल नॉन रिफंडेबल है और जो शुल्क लगेगा आप देख सकते हैं यहाँ पर एस सी एस टी के लिए यहाँ पर दोस्तों आठ सौ छब्बीस रुपये, जो कि काफ़ी ज़्यादा फीस है, आठ सौ छब्बीस रुपये जी एस टी सहित। और ई डब्ल्यू एस के लिए दोस्तों यहाँ पर अनारक्षित श्रेणी, you are general और ओ बी सी सब के लिए यहाँ पे ग्यारह सौ अस्सी रुपये। विकलांग के लिए दोस्तों यहाँ पर बारह रुपये, ठीक है, इस तरह से फीस है। आप इसको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट W W W dot U P P C L dot O R G पर कर सकते हैं, ठीक है, जाके लॉगिन कर सकते हैं और यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो देखो कैसे आवेदन करना है। आपको जो है U P P C L dot O R G apply के लिए खोलना होगा, how to apply पे क्लिक करना होगा। इस तरह से आप कर सकते हैं। दोस्तों मैं इसे वीडियो बना दूंगा आपको कैसे कैसे अप्लाई करना है। बाकी दोस्तों ऑनलाइन जो है इसकी डेट जो है इंपॉर्टेंट डेट्स है। ऑनलाइन आवेदन पत्र पूर्ण करने की तिथियां हैं आठ दस दो हज़ार इक्कीस से, मतलब कि अभी शुरू नहीं होगी ये, आठ तारीख से इस पर ये ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा से अट्ठाईस दस तक। इसके बाद दोस्तों फी जमा करने की लास्ट डेट जो है आठ से जो है अट्ठाईस तक ही है और आठ से तीस तक है पेमेंट चालान जो है डाउनलोड करने का। और इसकी जो सीबीटी परीक्षा होगी दोस्तों दिसंबर दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस के प्रथम सप्ताह में, ठीक है, तो इसी साल जो है परीक्षा हो जाएगी इसकी। सचिव के जो है मुहर स्टैंप लगा हुआ है। और दोस्तों यहाँ पर ये, ये, ये जो दिया गया है ना ये कैलकुलेशन, ये जो है दोस्तों नॉर्मलाइजेशन स्कोर जो है कैसे नॉर्मलाइजेशन किया जाता है उसका ये फार्मूला है, इसी बेस पे जो है इसको नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। अगर दोस्तों परीक्षा आपकी दो से तीन शिफ्ट में होती है तो यहाँ पे ये नॉर्मलाइजेशन किया जाता है। I think दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस तरह से वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल Pankaj Edutech को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं।